नमस्कार दोस्तों, आज है 24 अगस्त। कुछ लोगों ने आज एक व्रत किया है और कल है 25 अगस्त और कुछ लोग।
और कल lalehichhath ka Vrat Manaya जाएगा। lalehichhath जो कि बहुत सारे लोग उसको harchhath भी कहते हैं, यह व्रत putravati striyon के लिए होता है। जिन औरतों को पुत्र होता है वह यह व्रत करती हैं। बहुत सारी माताएं बहनें इस व्रत को पहले से करती हैं, पर यह वीडियो उन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है जो लोग बाहर रह-, रहते हैं या फिर जिनकी अभी नई-नई शादी हुई है या फिर इनको जिनको नया-नया अभी बच्चा हुआ है और जो पूजा का विधान नहीं जानते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको पूजा की विधि, व्रत क्यों करते हैं और जो, अ, कहानी है व्रत की वो सारा आपको हम विस्तार स्वरूप बताएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप वीडियो स्किप मत करिएगा। lalehichhath ka Vrat सबसे पहले देवकी जी ने रखा था। जब देवकी जी को पता चला कि कंस उनके सभी पुत्रों को जन्म लेते ही मार दे रहा है, तब वो बहुत ज़्यादा चिंतित हो गई थी और उन्होंने ये व्रत रखा था। उन्होंने बहुत कठिन तप किया था और ये व्रत रखा था कि मतलब अगर मेरे पुत्र सही सलामत रहेंगे तो मैं इस व्रत को करूंगी। उन्होंने अपना सातवां जो गर्भ था वो अपने वासुदेव भग-, वासुदेव जी के अपने पति की पहली पत्नी को गर्भ दे दिया था। उन्होंने अपना सातवां, जो जन्म लेने के बाद बलराम जी बने। बलराम जी के जन्म पे ही lalehichhath Vrat का, अ, महत्व माना जाता है और उसी के उपलक्ष्य में यह व्रत मनाया जाता है। अब हम जान लेते हैं इस व्रत के दिन सावधानी क्या बरतनी चाहिए। तो बलराम भगवान को और कृष्ण भगवान को गाय और हल से, बल-, बलराम भगवान को हल से और कृष्ण भगवान को गाय से अत्यधिक प्रेम था। इस वजह से इस दिन हल से जुती हुई कोई भी सामग्री, अन्न कोई सा भी नहीं खाया जाता या फिर आप हल से जुते हुए खेत में नहीं जा सकते। इस दिन आपको गाय के दूध का Sevan नहीं करना है। इस दिन आपको भैंस के दूध से बनी हुई चीजें खानी है। भैंस से बन दूध से बना हुआ घी, दूध, दही का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। गाय के दूध का आप Sevan नहीं कर सकते हैं और हल से जुती हुई सामग्री नहीं खा सकते हैं। इसलिए इस दिन तालाब में पैदा हुई चीजें जैसे फसही के चावल, सम्मा के चावल, सिंघाड़े का आटा, आप इन सब का Sevan कर सकते हैं। चीनी, गुड़, ये सब चीजें आप नहीं खा सकते हैं क्योंकि ये हल से जुते हुए खेत में होती हैं। दूध में, दही में आप खा सकते हैं पर वो भैंस, अ, के दूध से हो, बना हुआ हो, गाय का दूध इस्तेमाल आप नहीं कर सकते हैं। इसकी पूजा विधि के लिए आपको, अ, मार्केट में harchhath का कैलेंडर मिल जाता है या फिर आप घर पर ही तस्वीर इसकी बना सकते हैं या फिर आप गूगल से कि, इमेज को कॉपी करवा सकते हैं, इसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। इसमें आपको हल्दी और कुमकुम से पूजा करनी है इस तस्वीर पर, एक कलश स्थापना करनी है, कलश पे आपको दिया जलाना है और आपको पाँच या सात प्रकार का अनाज, छह प्रकार का, सात प्रकार का अनाज आपको, भुना हुआ अनाज आपको चढ़ाना है अलग अलग बर्तन में। गाँव में तो लोग पहले कुल्हड़ ले आते थे, पर अब कुल्हड़ नहीं मिलते हैं तो आप किसी भी बर्तन पे या किसी भी ग्लास में आप इसमें इसको अनाज को चढ़ा सकते हैं, बट ये अनाज आपको खाना नहीं है। खाने के लिए आप प्रसाद में फसही के चावल और दही दही भैंस का होना चाहिए, आप इसको चढ़ाकर पूजा कर सकते हैं। कुसा आप तुलसी क्यारी में अपने कुसा गाड़ लीजिए, कुसा और छियूल के पत्ते दे जाते थे पहले तो लेकिन अब पता नहीं देते हैं कि नहीं देते हैं तो वो आप अपनी तुलसी क्यारी में गाड़ लें। पूजा करने के बाद आपको उसमें एक हाथ से गांठ लगानी होती है, आपको दूसरे हाथ का इस्तेमाल नहीं करना होता है। अब जो है हम बात कर लेते हैं इस व्रत की कथा की। वैसे तो इस व्रत में छह कथा कही जाती हैं, पर आज हम आपको एक मेन एक कथा सुनाते हैं। एक गांव में एक ग्वालन रहती थी। वह ग्वालन हमेशा गांव वालों को दूध बांटने जाया करती थी। ग्वालन गर्भवती थी। एक दिन उसको लगा कि आज शायद मैं दूध बांटने नहीं जा पाऊंगी या फिर आज मुझे डिलीवरी हो जाएगी, बच्चा होने वाला था। तो उसने जल्दी जल्दी अपना काम खत्म करके सोचा मैं दूध बांट ही आती हूँ, कहीं ऐसा ना हो अगर बच्चा हो जाएगा तो ये सारा दूध रखा रह जाएगा। उस दिन lalehichhath ka Vrat था। lalehichhath के व्रत के लिए उसने दूध अलग अलग किया था, भैंस का अलग, गाय का अलग। जो स्त्रियां भैंस का दूध लेना चाहती थी व्रत के लिए उनको भैंस का, बाकी सबको वो गाय का दूध लेने के लिए निकल पड़ी। लेकिन रास्ते में उसको प्रसव पीड़ा होने लगी और उसको दर्द से वहीं पे बैठ जाना पड़ा। वहीं पे बैठकर उसने पुत्र को जन्म दिया। अब उसने उस पुत्र को वहीं पे झलबेरिया के पेड़ की झाड़ियों के पास उसने वहीं पे उसको डाल दिया और बच्चे को वहीं पे डालकर दूध को देने चली गई। पर उसको दर्द इतना ज़्यादा था कि उसने सारे दूध एक ही में मिक्स कर लिए, मतलब गाय और भैंस का दूध मिक्स करके सिर्फ भैंस का दूध बता बताकर पूरे गांव में वो दूध बांटकर आ गई। जब वो दूध उधर बांट रही थी, दूध चिल्ला चिल्ला कर, तब इधर झलबेरिया के पेड़ के पास एक किसान खेत में अपने फसल पे हल चला रहा था। खेत में अपने खेती करने के लिए वो हल चला रहा था। गलती से वो हल जो है वो उस बच्चे के पेट में जा लगा। पेट में लगने की वजह से उसके पेट में चीरा लग गया। अब चीरा लगने से उस खून बहुत ज़्यादा बहने लगा, जिस वजह से बच्चा तड़पने लगा। तब किसान ने डर की वजह से उस बच्चे को उसी झलबेरिया के कांटे से और वहां पड़े हुए कुछ कुसे से उसको सिल दिया।
जब उसने उस कुसे से और झलबेरिया के कांटे से उसके पेट को वहीं पे सिल के वो किसान वहाँ से भाग गया। जब ग्वालिन दूध वूध सब बेच के फुर्सत पाकर अपने बच्चे को उठाने के लिए झलबेरिया के कांटे के पास आई तो उसने बच्चे की ऐसी स्थिति देखी, बच्चा कुछ भी मूव नहीं कर रहा। तो उसने वो ग्वालन भी तड़प तड़प कर रोने लगी और चिल्लाने लगी और अपनी गलती की माफ़ी मांगने लगी। वह बार बार कहने लगी कि ये मेरे पापों का ही फल है, मैंने ही झूठ बोला, मैंने ही आज vrat के दिन सबका vrat भंग कराया, ये मेरे ही कर्मों की सजा है। फिर वह जाकर गांव में रो रो कर सबसे माफ़ी मांगने लगी और सबको अपनी कहानी बार बार सुनाने लगी। पहले तो औरतों को बहुत गुस्सा आया, पर जब औरतों को उसकी पूरी कहानी पता चली तो औरतों ने उसको माफ़ कर दिया। गांव वालों से क्षमा पाने के बाद मरते क्या न करते, वो औरत रोते रोते, वो ग्वालिन रोते रोते अपने बच्चे के पास आई। जब वह बच्चे के पास आई तो अचानक अपने बच्चे को खेलता हुआ देखकर वो बहुत प्रसन्न हुई। वह बच्चा, उसके शरीर पे कोई निशान नहीं था, कोई घाव नहीं था, वह बच्चा हंस खेल रहा था, अच्छे से मिट्टी में खेल रहा था वह बच्चा। तभी उस औरत को समझ में आ गया कि अपने स्वार्थ के लिए वो कभी जीवन में झूठ नहीं बोलेगी। झूठ बोलने से बड़ा पाप कोई सा भी पाप नहीं होता है। झूठ बोलना ब्रह्म हत्या के बराबर होता है। अगर आपने अपने स्वार्थ के लिए झूठ बोला है तो, तो वो ऐसा झूठ बोलने से हमेशा के लिए तौबा कर गई। उसके पीछे पीछे गांव की स्त्रियां भी आ गईं। उनको जब ये पूरा वृत्तांत पता चला तब उनमें से जो स्त्रियां lalehichhath vrat करती थी और जो नहीं भी करती थी उनको भी इस vrat के बारे में पता चला और इस vrat की महानता को जानकर वो इस vrat का को करने का निश्चय करने लगी। उस ग्वालिन ने भी इस vrat को करने का निश्चय किया और तब से लेकर हमेशा जब तक वो जीवित थी पृथ्वीलोक पे उसने इस vrat का पालन किया और उसने अपने जीवन को बहुत खुशमय और खुशहाल तरीके से व्यतीत करते हुए इस ज़िंदगी में अपना योगदान दिया। और आप लोग भी अगर इस vrat को करते हैं या फिर करने के इच्छुक हैं तो इस vrat को अपने बच्चों के लिए अवश्य करिए। और ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए और अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा ताकि यह जानकारी और भी किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच पाए और वो भी यह vrat कर पाए। vrat को आप बिल्कुल सरल तरीके से करिए, बट जो नियम हैं उनको आप पूरी तरीके से मानिए और भगवान पर श्रद्धा रखिए। जो भूल चूक हो भगवान क्षमा करें। आप सबको अच्छे से खुशहाल रखें और हमें भी इजाज़त दीजिए। नया वीडियो लेकर आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए बाय बाय।